हे गाईस आगया हूँ और एक मज़ेदर वीडियो के साथ आज हमरे पास है Vivo V30 Pro अभी के टाइम में 40,000 रुपीज में सबसे अच्छा कैमेरा स्मार्टफोन एही है और इसके कैमेरा के अंदर बहुत सारे बहतर इन फीचास दिया है अगर आप एफोन ले रहे हो और इसके कैमेरा के बारे में डीटेल में पता ना चले इसके कैमेरा को अच्छी तरीके से यूज नहीं कर पाओगे आज इस वीडियो में टॉप 20 कैमेरा फीचास के बारे में बताऊँगा जिसको जाणने के बाद अच्छी तरीके से इस फोन के कैमेरा को यूज कर पाओगे कैमेरा फीचास बताने से पहले इस फोन का कैमेरा स्पेसिपकेसान में आप लोगों को बता देता हूँ इस फोन के रियार कैमेरा में ट्रिपल कैमेरा सेटप दिया है 50 मेगा बिक्सल का primary sensor 50 मेगा बिक्सल का protet lens है जो JIS के साथ आता है 50 मेगा बिक्सल का altroid sensor और 50 मेगा बिक्सल का AI selfie camera भी दिया है जब आब लोग camera application को open करोगे ऐसा ही interface दिखाई दिता है photo section के अंदर 1x mode के अंदर रहता है यहाँ पे अब लोग 0.06 करके दोस्तों अल्टरवाइट से पिक्चर खीच पाओगे 2x करके दोस्तों जो आप रोटेट लेंस दिया है उससे अब लोग पिक्चर खीच पाओगे इतना ही नहीं किसी भी लेंगेज अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है किसी पर लिखा हुआ है तो उसका एक पिक्चर क्लिक कीजिए translate में आके जो language में लिखा है उसको select कीजिए और जिसमें आप लोग translate करना चाहते हो उसको select कीजिए उसके बाद सब कुछ आपको translate होके दिखाई देगा flash light का option है इसके अंदर flash auto, flash on ये सब कुछ तो हर एक phone में रहता है लेकिन यहाँ पे aura light का एक option दिया है backside में जो square light दिया है यहाँ पे आप लोग control कर पाओगे color को कौन से color आपको रखना है और उसी के हिसाब से picture आएगा js के उपर अगर आप लोग tap करोगे तो यहाँ पे तीन अलग-अलग mode दिया है vivid mode, यहाँ पे textured mode और natural mode तीन mode करके picture खिजना अलग-अलग quality का picture आएगा color भी अलग-अलग रहेगा आपके favorite के हिसाब से select करके picture खिच सकते हो अगर आप लोग micro picture खिजना चाहते हो तो यहाँ पे super micro mode का option दिया गया है किसी भी product का अगर close-up picture किजना चाहते हो इसको अब लोग on करके जरूर रखना setting का option दिया है, यहाँ पे दोस्तो अब लोग frame को select कर पाओगे साथी में यहाँ पे timer का option दिया है, यहाँ पे label दिया है अगर आप सीधा पकड़े हो के नहीं, तो यहाँ से ही आप लोगों को idea लग जाएगा साथी में यहाँ पे HDR mode को on off यहाँ से ही कर पाओगे water mark का भी एक option दिया गया है दोस्तो, अगर आप लोग water mark को enable करोगे उसी time अगर water mark को enable रखना चाहते हो, कुछ इस तरीके से आप लोग water mark को भी enable कर साकते हो वीडियो में जाने के बाद दोस्तो, यहाँ पे आप लोगों को super study mode का एक option देखने को मिल जाएगा यानि कि standard stabilization, यहाँ पे दोस्तो आप लोगों को ultra stabilization देखने को मिल जाएगा और यहाँ से stabilization आप कर साकते हो, इस phone में आप लोग 4K 60fps करके video recording कर पाओगे लेकिन दोस्तो जब आप लोग ultra study mode को enable करोगे न, तो यहाँ पे देखिए, यह जो 4K है, यह disable हो जाएगा और भी बहुत चारे अलग-अलग mode दिया है, अलग-अलग आप test करते जाएगे, बहुत चारे option दिया गिया है दोस्तो, इन में से कुछ भी आप लोग select करके video shoot कर सकते हो more setting के अंदर आओगे, high resolution में, यानि की 50MP enable हो जाएगा, image के quality के साथ-साथ, जो size है, ओभी थोड़ा सा बढ़ जाएगा slow motion का option भी दिया गिया है, dual view video का option है, basically back set और front set में जो camera है, ओ एक साथ open हो जाएगा, और एक साथ record करना सुरू करेगा जो style है ना, इसको अब लोग change भी कर पाओगे, देखिए, इस तरीके का कुछ अब लोग change भी कर पाओगे, हलाकि इस तरीके का आप लोग move भी कर पाओगे, मतलब छोटे skin में back set का जो camera है, ओ लेकर जा सकते हो, या छोटे skin में front set का जो sensor है, उसको भी अब लोग convert कर सकते हो प्रोटेट के अंदर आओगे, तो यहां से अब लोग background blur को control कर पाओगे, साथी में दोस्तों यहां पे अलग-अलग filter दिया गिया है, इनमें से कुछ भी अब लोग blur को select कर सकते हो, अच्छा quality का picture आता है, stylish है दोस्तों, मैं तो जड़तर naturally रखता हूँ, साथी में beauty mode को आपके हिसाब से अब लोग select कर लेना, प्रोटेट के अंदर 2X select रहता है, यहां पे आप लोग 1X को select कर लेना दोस्तों, normal प्रोटेट सेंपल आएगा, लेकिन आप थोड़ा सा DSLR like picture चाहते हो, 2X करके ही picture खिचना, अच्छा quality का picture आएगा, like DSLR, night mode के अंदर आजाना दोस्त तो यहां से आप लोग select कर लेना, उसके बाद अच्छा picture आएगा, यहां पे हर तरीके का filter दिया गिया है, किसी भी picture को अगर height करना चाहते हो, ओ भी possible है, किसी भी picture के अंदर आजाना, 3.0 के उपर tap करके height के उपर tap कर देना picture height हो जाएगा, अब यह height picture देखनी के लिए album के अ पिक्चार आप लोग चेक कर लिजिए, comment box में जरूर बतना इसारे images आप लोगों को कैसा लग रहा है, कुछ picture मैंने प्रोटेट खीचा था, 2X करके, कुछ picture नॉर्माल खीचा था, सारही picture आप लोग चेक कर सकते हो, description में link भी डाल दूँगा, Google Drive का, उहां पे जाके भी वेडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेस वेडियो में